आप आप सब आप सब होती अच्छे होंगे मैं तो एकदम बढ़िया हूँ और आज बहुते स्पेशल दिन भी है आज मेरे हज़बन जी का जनम दिन है 17 सितंबर को और अब आप सो कल रहते हां कल मेरे हज़ड़न भी ना मतलब वह सिर्फ एक हपते की चुट्टी आये थे वह दो दिन रहते कर वे बाकी दिन इधर उदर जाने में और काम करने में लगे थे उनको तो कल वो गया आज उनका जनम दिन है तो बहुत एकार्ट लग रहा है कासू होते है तो बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं बड कोई बात ने इंतिजार करूंगी है ना कभी न कभी अगले साल भगवान करें हम साथ में ही जनम दिन मनाएं ऐसा मोका जरूरा आना चाहिए तो गाइस क्या खट्तियों देखते हूं अभी जह सबाइब साप सपाई तो एक नॉर्मल चीज हो जाती है हमारे पहाड़ियों में की बनानी बनानी है ना कि अच्छे मुक्य पर पूरी टेक लगाई जाती है तो वही पूरी पकोड़ी बनाऊंगी और देखते हूं साथ में हलवा बनाऊंगी मीठा जरूर बनाऊंगी आज कुछ ना कुछ तो मिलने बहुत अच्छा दिन है बहुत बड़ा दिन है कि इन्होंने मेरी लिए जनम लिया था और बस बाटी ज्यादा नहीं कुरूरी कि मुझे रोना आ जाएगा कैस कली तो गए याद आ जा रही है ना याद चलो मैं इस बार ज्यादा ना सैड नहीं हो पता ही क्योंकि वह अपन इस बार गए तो फिर आयें जल्दी है जैसे जल्दी भी आ जाएंगे और आप लोग को ज्यादा बहुत नहीं हो तैयार होती हो मतलब नहाती हो फुझे खड़ती हो और नासता बनाती हो उसके बाद मिलते हो आप से क्या खड़ती हो है ना सेलेट कहने को तो मन नहीं है करोंगी क्योंकि कल मैं भी माई के जाने वाली है आज उनी के बड़े के लिए रूप है कि अपने पती देख का बड़े मनाते जाओंगे अपने साथ से सुर के साथ उनको भी आज का दिन बुड़ा ना लगे और मुझे भी अच्छा फील हो हना उनी से केक वगेरा तो मंदिर में दिया पती कर लेती हूं उसके बाद कुछ मिनाते हूं है और यह देखें यह मेरे पिछे अब यह मेरे हजबेंड का बड़े की प्टा है ना तो यह मैं हूं यह कौन है यह मैं हूं और यह मेरा कमरा बस सब्सक्राइब को दे दिया और आप पूजय में चड़ा लिया था सबसे पहले पूजय में दिया और इसके बाद ममी पापा को दिया उसके बाद यह मेरे हजबंड जी के लिए है हैपी बड़े तू जान एंड गड़्ड ब्रेस जो हमें सब फुस रहना और मेरी उमर भी आपको लगजय है और दूसरी बाइट दूसरा दूंगी यह नहीं यह अपनी हज़िंट कर जूठा नहीं दूंगी यह में खा ले पिया है कि दूसरी बाइट मेरे सब्सक्राइब को मेरे पती देप को अच्छे चीज़ देना एंड उनकी नंबी उमर की मनोगामना करना कि सब्सक्राइस मैंने पूरी पकोडियर हलवा बना रखा है बस इसको खाते हैं उसके बाद देखतें क्या प्रूराम बनता है तो गारे कि मैंने ऐले अपनी नहीं क्योंकि मुझे भी कल घर जाना है तो अपने तो सुपनी कपह रखेंगी जो पहन के जाओंगी बच्चे के सारे कपपे मुझे ला जाना पड़ेंगे क्योंकि एक दिन में पांच बार तो वो तीसर चेंज करता है और सलवार तो पूछे मैं कितनी बार चेंज करता है ना चलो मैं भी कपड़े कपड़े रख लेती हूं और एक तरफ जाने की खुसी बिही द्हूसर तरफ थोड़ा अजीब से लगता है और एक तरफ खुसी में घड़़दा से लगता है और एक तरफ खुसी है होती है घर जानते है चलो, क्या कर सकते हैं? घरवालों को भी थोड़ा बहुत देख नहीं है और सुसुरार मों भी देख नहीं है दोनों तरब की जिम्मेदारी हो जाती है एक लड़की की शादी के बाद आज ममी बड़े गल बन गई है मामा तो बड़े ना तो मामी बड़े गल बन के लिए मामा तर है नहीं हर्यों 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 बड़े पापा बड़े मतला हर्यों बड़े केसे दिये सब के पैसे आपको श्रिप लाना है समुसे समुसे तो कैस में केक अगेरे तो लावी थी और अभी खान बना रते हूट पहले हुआ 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 होपहँ जो जे दो जी को जो प्रोटे पाने है आपक्ला उसको चाहिए हुआ हुआ है। लोड़, ताइक्यू वेकम तो गाइस पहले खाना वना रहती हूं उसके बाद जागे में केकिस्टार्स रहती हूं पहले खाना वना रहती हूं झाल झाल तो तो झाल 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 नुभ पॉप झाल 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 मैं आगया अपने कमरे में हमने खा पी लिया है बस मेरा तुझे जो मेन और वो समोसे खा के पेट भर गया था बट झाल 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 झाल